नमस्कार मैं हूँ विज्या और आप देख रहे हैं फिल्मी बीट शबाना अजमी ने बीजेपी की जीत पर कह दिये ऐसी बात कि हो गई वो ट्रोल क्या है ये खबर आई आपको बताते हैं सत्रहवी लोगसभा के लिए हुए चुनाओं में बीजेपी और एंटी की प्रचंड जीत ने तमाम लोगों और विशेशग्यों को चौका कर रख दिया है आलम ये है कि मोधी सरकार के आलो चक रहे लोग भी इस भारी जीत से हरान है और आप उन्हें बधाईया दे रहे हैं इन्ही में शामिल है वेटरन आक्रेश शबाना आजमी भी जनोंने नरेंदर मोधी और बीजेपी को बधाई दी है शबाना ने अपनी ट्वीट में लिखा है भारत की जनता ने क्या मजबूत जनादेश आपको दिया है बधाई नरेंदर मोधी और बीजेपी नेतरत वाली एंडिये शबाना आजमी उन बॉलिवुड सेलिब्रिटीज में शामिल रही है जिनोंने मोधी सरकार के खिलाफ आलोचनात्मक रवया रखा है और वक्त वक्त पर सोशल मीडिया और विविन मंचों के जरिये कुछ मुद्दों पर सरकार और बीजेपी का विरोध जारी रखा मगर आप पीम की जीत की बधाई देकर शबाना ने लोकतंत्र की स्वस्त परंपरा का निर्वहन किया है हलाकि इसके बाद लगाता ट्रोल हो रही है शबाना आजमी इसके अलावा शबाना आजमी ने हेमा मालिनी और किरनखेर को भी बधाई दी है वैसे खुद शबाना ने मुंबई में कॉंग्रेस की प्रत्याशी उर्मिला मातोंड कर का समर्थन किया था और उनकी चुनावी रैलियों में भी शिरकत की थी बिहार में शबाना ने CPI के उमीदवार कनहिया कुमार के लिए कैमपेइन भी किया था 1997 में शबाना को राजिसवा के लिए राश्ट्रपति की ओर से नामित किया गया था और अब शबाना ने ट्वीट कर मोधी को बधाई दी जिस पर लोगों की ऐसी प्रतिक्रिया सामने आई ऐसा लग रहा था जैसे ट्रोलर्स उनकी ट्वीट का इंतजार कर रहे थे उनके साथ उनके हस्बिन जावेद अक्तर को भी ट्रोलर्स ने निशाना बनाया और उन्हें पाकिस्तान तक जाने की सलाहदी डाली दरसल कुछ दिन पहले ही ऐसी अफवा थी कि शबाना ने कहा था कि अगर मोदी दुबारा पीम बने तो वो देश शोड़ देंगी जिसको लेकर लोगों ने उनकी काफी आलोश ना की थी हलाकि शबाना ने कभी ऐसा नहीं कहा था और अब पीम मोदी को बढ़ाई देने के बाद भी लोग बेवजर उन्हें इस बात को लेकर ट्रोल कर रही है आप देख सकते हैं कि किस तरह से शबाना आजमी ट्रोल हो रही है आपको बता दे शबाना आजमी आज भी फिल्मों में काफी आक्टिव है आज भी उनकी आक्टिंग काफी पसंद की जाती है बॉलिवूड एक्ट्रिस शबाना आजमी बॉलिवूड की ऐसी एक्ट्रिसेज में से शुमार रही है जो अपनी अलग तरह की एक्टिंग के लिए जानी जाती रही है शबाना आजमी सोशल एक्टिविस्ट भी है फिलाल इस वीडियो में बस इतना ही